अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Rasmalai. बाज़ार से भी अच्छी, बाज़ार से भी सस्ती, ज़्यादा क्वांटिटी में कम दाम में हम Rasmalai को बहुत आसानी से घर पर बनाएंगे। चलिए Rasmalai बना लेते हैं। Rasmalai बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर फुल फैट गाढ़ा दूध को लिया हुआ है। दूध को हम एक बॉयल आने देंगे। अब हम दूध में डालेंगे एक टेबल स्पून भर के वाइट विनेगर। यहाँ पर आप नींबू के जूस से भी दूध को फाड़ सकते हो। चम्मच से एक बार विनेगर को दूध में मिक्स कर लेंगे, दूध अपने आप फटने लगेगा। यहाँ पर हमारा दूध फट गया है। अब इसे छन्नी में हम छान लेंगे। सूती कपड़े को छन्नी पर बिछा लेंगे। फटे हुए दूध को हम छन्नी पर उंडेल लेंगे। सारा जो पानी है एक्स्ट्रा जो है उसे निकाल कर हम और हम एक कप के करीब ठंडा पानी को डालकर अच्छी तरह से छन्ने को धो लेंगे। इससे हमारे जो हमने विनेगर को इस्तेमाल किया था उसके फ्लेवर और टेस्ट इसमें से निकल जाएगा। कपड़े की पोटली बांधकर एक्स्ट्रा पानी जो है पनीर में से हम निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हम पनीर को एक प्लेट में डाल लेंगे। इस तरह से हथेली से हम अच्छी तरह से पनीर को मसल लेंगे।
10 से 15
मिनट तक हम पनीर को अच्छी तरह से घिस लेंगे। इस तरह से पनीर को अच्छी तरह से मसल लेने से हमारे जो Rasmalai के रसगुल्ले हैं जो हम बॉईल करेंगे वो फटेंगे नहीं। पनीर हमारा अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। मीडियम साइज के हम रसगुल्ले बनाएंगे। इस तरह से गोल शेप देकर हम हथेली से दबाकर पिचका लेंगे। इस तरह से हम Rasmalai को बना लेंगे। Rasmalai को बॉईल करने के लिए एक पतीले में मैंने आधा कप चीनी और उसी कप से तीन गुना पानी को डाल लिया है। चीनी को पिघलाकर हम पानी में एक बॉईल आने देंगे। एक एक करके हम रसगुल्लों को हल्के हाथ से उबलते चीनी के घोल में डाल लेंगे। रसगुल्लों को चीनी के घोल में डालकर हम हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से बॉईल कर लेंगे। चार मिनट के लिए मैंने रसगुल्लों को अच्छी तरह से पका लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ चार मिनट में इतने बड़े-बड़े फूल कर हमारे रसगुल्ले तैयार हुए हैं। अब हम ढक लेंगे। ढककर आठ से दस मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे रसगुल्लों को पका लेंगे। सिम पर हम फ्लेम रख के और पाँच मिनट के लिए रसगुल्लों को पका लेंगे। रसगुल्ले हमारे पकते रहे। Rasmalai का जो रस है, दूध जो रहता है, उसे अब हम बना लेंगे। एक कढ़ाई में आधा लीटर दूध को लिया हुआ है। Quarter teaspoon yellow food colour को दूध में डाल लिया है। चार टीस्पून चीनी, क्वार्टर टीस्पून इलायची पाउडर डालकर हम दूध को कुछ देर के लिए उबाल लेंगे। दूध को हमें गाढ़ा रबड़ी नहीं बनाना है, सिर्फ उबाल लेना है। कुछ कटे हुए पिस्ता बादाम को मैंने दूध में डाल लिया है।
अब दूध हमारा उबल गया है। अब यहाँ पर हम रसगुल्लों को चेक कर लेंगे। रसगुल्लों को मैंने लगभग 20 मिनट के लिए उबाल लिया है। रसगुल्ले हमारे अच्छे तरह से उबल गए हैं। चाशनी से हम रसगुल्लों को स्ट्रेन करके Rasmalai के दूध में हम रसगुल्लों को डालकर ढककर हम लगभग दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इससे हमारे रसगुल्ले सारा दूध सोख करके बहुत अच्छे फूल जाएँगे। लीजिए हमारे स्पॉन्जी डिलीशियस Rasmalai बनकर तैयार है। आज की मेरी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।